जय हिंद दोस्तों, KK Furniture में आपका स्वागत है। आज हम आपको बना के दिखाएंगे डमरू चूर चौखट को कातरा या कालम में कैसे बने। तो आपसे रिक्वेस्ट बस एक ही करूंगा, वीडियो पूरा देखें, क्योंकि ये वीडियो आपके बहुत काम की, बहुत सारा जानकारी इसमें छुपा हुआ है। तो वीडियो लास्ट तक देखें, वीडियो को लाइक भी कर दे, चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे देखेंगे दोस्तों, हमने तीन लकड़ी लिया हुआ है, जो दो साइड का है, एक ऊपर का है। लकड़ी का साइज मैं आपको बता दे रहा हूँ, ये चार और तीन का लकड़ी है और इसका हम चौखट बनाएंगे। तो चौखट बनाने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, लकड़ी को गुनिया में काट लेना है, क्योंकि डमरू चूर चौखट बनाने के लिए जो लकड़ी का फेंटा होता है उसको पहले गुनिया में करना पड़ता है। तो पहले क्या करेंगे, गुनिया में काट लेंगे एक धार, और दूसरे तरफ जो लंबाई वाला एरिया, लंबाई जितना हमको लंबा होना है, तो यहाँ पे मैं सात फीट हाइट और बयालीस इंच चौड़ा मैं बनाने वाला हूँ। तो उसके हिसाब से ये हमारा टॉप मतलब यानी कि ऊपर वाला ये लकड़ी है, तो इसको हम साइज में कट कर लेंगे। इसको बड़ा नहीं रखना है, अगर बड़ा रखेंगे तो डमरू चूर में चौखट बन नहीं पाएगा। तो यहाँ पे इसको साइज में कट कर लेंगे। जितना भी फेंटा है दोस्तों उसको गुनिया में कर लेना है। उसके बाद आपको दरस इस तरह से दर्शन का मार्किंग कर लेना है। दर्शन का मार्किंग कर लेंगे तो आगे मतलब आपको भूलने का नहीं चांस रहेगा। तो इस तरह से आपको दर्शन का मार्किंग कर लेना है। उसके बाद लकड़ी को सही सेट कर लेना है। लकड़ी को सेट करने के बाद क्या करना है, ये जो ऊपर वाला, ये जो सिंगल दिख रहे हैं ये ऊपर वाला है, वो जितना मोटा है उतना मेजरमेंट कर लेना है, उतना इसमें आपको मार्किंग कर लेना है। दोनों में, लेफ्ट वाले में भी राइट वाले में भी मार्किंग कर लेना है। फिर मार्किंग करने के बाद क्या करना है, वो मार्किंग को आपको गुनिया से इस तरह से उतार लेना है, दोनों तरफ उतार लेना है। ये ये दोस्तों जो मार्किंग है ये चारों साइड करना पड़ेगा आपको, क्योंकि एक साइड करेंगे तो काम नहीं होगा। तो ये मार्किंग को हम एक एक करके चारों साइड उतार देते हैं। उसके बाद आगे आपको बताते हैं क्या करना है। जब तक आ, आपका मेरे वीडियो अगर अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं इसी तरह का जान, जानकारी कंटिन्यू इस चैनल पर लाता रहता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों आप देखेंगे तीन तरफ हमने मार्किंग कर लिया है। अब उसके बाद क्या करेंगे, ये जो पीछे वाला साइड है, जिस तरफ से मतलब खांचा लगेगा, जहाँ पे जिस तरफ दरवाज़ा लगेगा, उधर एक आधा इंच का और मार्किंग कर देंगे। मार्किंग करने के बाद वो मार्किंग को भी गुनिया से इस तरह से उतार लेंगे। और गुनिया से इस तरह से उतारने के बाद क्या करेंगे, इसको साइड में भी थोड़ा थोड़ा ये जो पीछे, ये जो ये पीछे वाला एरिया है, ये दीवार की तरफ जाएगा, इधर भी उतार लेंगे। तो जो हमने आधा इंच का मार्किंग किया है वो नहीं है, जो पहले मार्किंग किया था वो ये आधा इंच वाला मार्किंग है। तो उसको क्या करेंगे, थोड़ा थोड़ा यहाँ पे भी उतार देंगे, थोड़ा इस तरफ भी और थोड़ा इस तरफ भी उतार देंगे। ये क्योंकि आधा इंच बड़ा रखना पड़ता है, जैसे मान लीजिए हम खांचा जब लगाएंगे तो ये हमको बड़ा रखने में का, काम आएगा, नहीं तो ये पीस छोटा हो जाएगा। और ये दोस्तों ये ऊपर वाला टॉप वाला एरिया है, तो इसको कुछ भी नहीं करना है। साइड वाला लकड़ी जितना मोटा है उतना ही मेजरमेंट करके इसको भी मार्किंग कर लेना है। इसका भी मार्किंग चारों साइड करना है। तो यहाँ पे हम चारों साइड मार्किंग गुनिया से कर लेते हैं। जब चारों साइड मार्किंग कर लेंगे तो आपको जो होल बनाना है, जो चूर बनाना है, उसमें दिक्कत नहीं होगा। तो हमारा मार्किंग दोस्तों कंप्लीट हो चुका है। अब हम अड्डी अड्डी लगाएंगे, लिटिया लगाएंगे। तो ये लिटिया दोस्तों आपको ये दर्शन की तरफ से नहीं लगाना है, कुदरस मतलब अंदर के तरफ से लिटिया लगाना है, बाहर की तरफ से नहीं लगाना है। मैं इसको लिटिया बोलता हूँ, आप क्या बोलते हो कमेंट करके बताइएगा। तो ये लिटिया जो दोस्तों ये पाँच कांटी का है, यानी इसमें पाँच हमने खिले लगाया हुआ है।
और यहाँ पे देखेंगे पाँच खील है। मैं इसका मेजरमेंट भी आपको आगे बता दूंगा, पहले मैं लिटिया लगा लेता हूँ। मैंने आपको जो बताया है, जो बताया आपको कि लिटिया जो भी जिधर से मतलब जब भी लगाएं तो अंदर की तरफ से लगाएं, बाहर की तरफ से नहीं लगाएं, क्योंकि जब खांचा रहता है तो अंदर की तरफ से लेवल आता है, बाहर से आप मतलब फिनिशिंग लगा के उसको सही कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखेंगे हम जितने भी मतलब लिटिया था अंदर की तरफ से लगा लिया है। अब ये बता दे रहे हैं आपको, देखिए ये पौन इंच है, ये पौन इंच है, ये दो सूत है और ये पौन इंच है और ये दोनों हाफ हाफ इंच है। तो ये दोस्तों ये जो लकड़ी हमारा है ये लगभग पौने चार इंच का है, चार बाई तीन का लकड़ी था, तो हमने रंदा लगा के इसको पौने चार के आसपास तैयार किया है। तो ये जो पौने तीन है, जो पौना इंच है वो थोड़ा आधा सूत एक्स्ट्रा हो सकता है। तो मैंने सही जानकारी के लिए आपको इस तरह से बता दिया। आप क्या करना है, आपको इस तरह से मार्किंग करना है। मार्किंग देख लीजिए आप ध्यान से कहाँ कहाँ पे किस किस लाइन पे करना है। अगर ध्यान से नहीं देखेंगे तो एक भी लाइन मिस होगा तो ये मतलब लकड़ी ख़राब हो जाएगा। तो आप ध्यान से देखिए, ये जो बीच वाला दो सूत है इसको बीच में रखिए, उसके साइड साइड इस तरह से मार्किंग, और ये वाले पीस को आपको कट करके निकालना है। ध्यान रहे दोस्तों, ये जो लाइन है देख रहे हैं ये दो सूत वाला, बस इसी पे आपका आरी चलना चाहिए। आरी इधर उधर गए तो फिर मतलब होल क्या है ढीला हो जाता है तो अच्छा नहीं होता है। तो सेम मार्किंग हम इधर भी उतार देते हैं ताकि हम ताकि हमको आरी चलाने में दिक्कत ना हो। तो यहाँ पे देखिए हम इस तरह से मतलब पीछे तरफ भी सेम मार्किंग कर लेंगे और मार्किंग के एकदम करेक्ट साइज पे हम आरी चलाएंगे। यहाँ पे हमारा मार्किंग कंप्लीट हो चुका है। अब देखिए इसको भी मतलब काटना है, निकालना है। तो हम क्या करते हैं आरी को इसमें चला देते हैं। तो एक तरफ चलाने के बाद दूसरे दूसरी तरफ पलट लेंगे, क्योंकि अगर एक ही बार चलाते रहेंगे तो थोड़ा आरी इधर उधर चला जाता है। तो इसके लिए आप मतलब ध्यान दीजिए कि दोनों तरफ पलट पलट के चलाइए ताकि आरी इधर उधर ना जाए। तो यहाँ पे हम क्या कहते हैं आरी को देखिए इस तरह से आसानी से सावधानी से चला लेंगे ताकि हमारा लकड़ी वेस्ट ना हो। पे दोस्तों हमारा आरी पूरा कंप्लीट चल चुका है। अब हम क्या करेंगे, इसको सरिये की मदद से इसको निकाल लेते हैं इसमें से। तो फाइनली दोस्तों ये हमारा जो पीस है बीच का निकल चुका है। अब हम क्या करेंगे, हमने थोड़ा थोड़ा जो माल छोड़ के निकाला था उसको भी फर्शी से अच्छी तरह से साफ़ कर लेंगे। जब तक मैं साफ़ करता तब तक हम हम हमको आप कमेंट करके ये बताइए कि आपने भी कभी ऐसा मतलब चौखट बनाया था या नहीं बनाया था।
तो लगभग दोस्तों हमने जो माल है उसको साफ़ कर लिया। अब हम क्या करेंगे, इसको कातरा कट करेंगे। तो कातरा किस तरह से काटना है ये देख लीजिए। ये जो सामने की तरफ है, लेफ्ट साइड की तरफ है, वो अंदर वाला एरिया है। ये देखिए दर्शन की तरफ है, जो हमने दर्शन का मार्किंग किया था, उधर ही आपको ये कातरा काटना है। अभी एक तरफ हमने क्या किया था, डबल मार्किंग किया था, उसमें जो खड़ा पाटिया है, पाटिया है, लकड़ी है, उसमें देखिए ये इसमें इस तरह से मतलब यहाँ पे इसी मतलब पूरा नहीं आपको काटना है। जैसे कहने का मतलब ये है जितना ये काटना है उतना ही आपको आरी भी चलाना है, तो उस हिसाब से इसमें आरी हम चला देते हैं। आप वीडियो देखेंगे ध्यान से तो ये हंड्रेड परसेंट मैं गारंटी लेता हूँ, ये इस तरह से चौखट आप आसानी से बना लेंगे, किसी से पूछने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पे देखिए ये कटिंग हो गया। अब सामने का जो कातरा है, जो कॉलम है, उसको भी कट कर देते हैं। तो ये हमारा जो लकड़ी है ये लगभग तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए ये इस तरह से कट गया है एकदम कातरे में। अगर काम परफेक्ट करेंगे तो ये जो चूर है एकदम परफेक्ट जाके बैठ जाएगा, कहीं दिक्कत नहीं होगा। कुछ इस तरह से देखिए ये कटिंग हो गया है। ये हमारा साइड वाला लकड़ी है, तो ये जो नीचे वाला ये बाहर वाला है और ये ऊपर वाला जो है ये अंदर वाला एरिया है। तो आपको बस ध्यान यही देना है, जो बाहर की तरफ है, जो दीवार की तरफ जाएगा उस तरफ नोक बनाना है और अंदर की तरफ आपको चौड़ा रखना है। तो आपको कुछ इस तरह से मार्किंग करना है। इसमें भी जो दो सूत वाला है उसको सेंटर में रखना है। और यहाँ पे देखेंगे ये कातरा जो कि कालम कातरा कट करना है उसका लाइन है। तो पहले इसको हम कट कर देते हैं, उसके बाद कातरा वाला आपको बताते हैं किस तरह से काटना है, क्या काटना है, क्या निकालना है। तो इसमें एक एक चीज़ आपको ध्यान देना है दोस्तों, ये जो हमने आधा इंच वाला मार्किंग किया था बाद में, तो ये वाला कटिंग आपको यहीं तक करना है, आगे नहीं जाना है। और ये कटिंग आपको जो पहले मार्किंग किया था लास्ट तक जाना है। अब उसको पलट लेंगे, क्योंकि एक बार एक ही तरफ से मत काटिए, क्योंकि आरी इधर उधर चला जाएगा तो अच्छा नहीं होगा। ये देखिए ये इसी लाइन तक कट गया है और ये पूरा लाइन तक कट गया। अब क्या करना है दोस्तों, ये जो लाइन है जिसमें हमको कातरा कॉलम बनाना है इसको पूरा कट करना है पूरा। तो यहाँ पे दोस्तों देखेंगे ये लगभग पूरा कट चुका है। अब ये वाला जो पीस है इसको निकाल देना है। इसको सरिये की मदद से आपको निकाल लेना, अच्छे से ध्यान दे के, मतलब इधर उधर ना कटिंग हो। तो इसको हम निकाल देते हैं। जैसे हमने जो होल बनाया उसमें जो बीच वाला जो पीस निकाला था सेम उसी तरह से इसको भी निकाल लेना है। मैं आगे आपको बताऊंगा किस तरह से ये आएगा। तो इसको भी देखिए पीछे तरफ से है, ये इसको भी मतलब इधर से कटिंग करके निकालना है। वही पीस है जो सामने से हमने कट किया वही पीछे की तरफ से है। पीछे चौड़ा रहेगा, सामने पतला रहेगा थोड़ा।
तो अब देखेंगे दोस्तों हमारा जो पीस है बीच का वो निकल चुका है। इसमें भी हमने जो माल छोड़ रखा था उसको फिनिशिंग के लिए एक बार साफ कर देते हैं। और ये कटिंग दोस्तों जो आधा इंच वाला हमने मार्किंग किया था उस पर है, ये देखेंगे बाहर की तरफ है, अंदर वाले लाइन पे हमने नहीं कट किया है। ध्यान से देखेंगे ये आधा इंच हमारा बच गया है, क्योंकि ये जो, जो बचा हुआ पीस है जो दरवाजे के लिए हम खांचा बनाएंगे उसमें जाएगा। अब इसमें हम कातरा बना देते हैं। तो ये देखेंगे लेफ्ट साइड वाला हमारा अंदर वाला मतलब धार है और right side, sorry right side वाला अंदर वाला धार है, लेफ्ट साइड वाला बाहर वाला धार है। तो इस हिसाब से आपको कातरा बनाना है। ये देखिए हमारा कातरा कटिंग हो चुका है। ये देखिए राइट साइड वाला अंदर है, लेफ्ट साइड वाला बाहर है। तो कुछ इस तरह से दोनों पीस को हमने कट कर लिया है। अब हम इसको एक एक तरफ मिलाएंगे। ये देखिए हमने खांचा भी लगा लिया है, मैंने खांचा लगाने का वीडियो नहीं दिखाया है। तो अब खांचा लगा लीजिए, मतलब इस तरह से आपको मालूम है खांचा किस तरह से निकाला जाता है। आपको दरवाज़ा जितना मोटा है उतना निकाल लीजिए और डीप में इसको आधा इंच रखिए, क्योंकि जो हमने वो आधा इंच छोड़ रखा था तो इसमें जाके बैठेगा। अब यहाँ पे देखेंगे ध्यान से होल और चूड़ दोनों रेडी है और उसको इसमें डाल देते हैं, बस एक के एक में डाल देते हैं और डाल के बिठा के देखते हैं बराबर हमारा कटिंग हुआ है कि नहीं। ये दोस्तों जब कटिंग करते हैं उतना अच्छा मान लीजिए नहीं हो पाएगा तो थोड़ा मतलब अगर गैप आता है तो आरी चला दीजिए, एकदम परफेक्ट बैठ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। थोड़ा आरी चला देंगे अच्छा ध्यान से तो ये आसानी से एकदम बैठ जाएगा। उसके बाद इस तरह से मार देंगे, एकदम परफेक्ट बैठ जाएगा। मैं आपको ये दूसरा वाला दिखा देता हूँ। तो इसको हमने आरी चला के एकदम रेडी कर लिया है। मैं आपको इसको दिखाता हूँ, एकदम मतलब गैप तो आएगा ही नहीं, हंड्रेड परसेंट एकदम बरोबर रहेगा। और ऐसा नहीं है कि ये मजबूत, हंड्रेड परसेंट बहुत मजबूत होता है। यहाँ पे देखिए एकदम कातरा जो है एकदम परफेक्ट तरीके से मतलब सट गया है। अगर गुनिया भी लगा के देखेंगे तो एकदम परफेक्ट गुनिया में आएगा ये। ये देखिए एकदम गुनिया में है, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए एकदम परफेक्ट गुनिया है। अब क्या करना, आपको फेविकोल लगा देना है। फेविकोल लगा के इसको फिक्स कर देना। आप चाहे तो फेविकोल भी नहीं भी लगा सकते, लेकिन फेविकोल लगाएंगे तो ये मजबूत ज़्यादा हो जाएगा। तो हम फेविकोल लगा दिए इसमें। अब हम क्या करते हैं, इसमें खीले लगा देते हैं। जब खीले लगा देंगे तो हमारा चौखट लगभग कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों हम खीले मतलब दो इंच का लगा रहे हैं, चौदह नंबर का। तो यहाँ पे देखेंगे दोस्तों हमारा जो चौखट है बन के तैयार हो गया। दोस्तों हमारा वीडियो कैसा था कमेंट करके जरूर बताइए। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर ना सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलता हूँ दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक से, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।